हेलो दोस्तों, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी favourite pharmacology third unit number first, जिसका नाम क्या है, drugs acting on the respiratory system and gastrointestinal system. तो सबसे पहले जो हमारा टॉपिक आएगा वो रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऊपर, और हमारा जो टर्म है वो क्या है, एंटी अस्थमेटिक ड्रग। देखिए asthma क्या होता है इसके बारे में भी हम यहाँ पे देखेंगे, लेकिन उससे पहले हम थोड़ी जनरल बातें कर लेते हैं इसके बारे में। आपके परिवार में या बेसिकली मैं अपनी लेकर के बात करूं तो इस समय हर एक परिवार में कोई ना कोई अस्थमेटिक होता है। दूसरी बात आ रही है कि इस समय जब से कोविड का चला है तब से किसी को ना तो न्यूमोनिया वगैरह हो जाती है, क्रोनिक राइनाइटिस। अब क्रोनिक राइनाइटिस क्या है इसके बारे में भी अभी जस्ट बात करते हैं। दूसरी बात करें तो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन वगैरह, जिसके उनको जुकाम, सर्दी, ठीक है, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जिसको बोलते हैं कि आप सीने में जकड़न हो जाना, ईटीसी वगैरह, बलगम, ठीक है, ये सारी दिक्कतें आपके घर में होगी, हो रही है, हो रही थी या होगी आगे, भगवान न करे ऐसा हो, लेकिन ये हो सकती है आगे चल के। तो आज उसी के बारे में हम पढ़ेंगे कि asthma क्या है और asthma के ट्रीटमेंट में कौन-कौन सी Drugs यूज की जाती हैं और कैसे यूज की जाती हैं, किस फॉर्म में यूज की जाती हैं, ये सारी चीजें हम एग्जाम्पल के तौर पे विद मेडिकेशन के तरीके से आज यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि asthma होता क्या है, तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के तरीके से समझाना चाहता हूँ। जैसे आप देखिए यह क्या है, एक इंजेक्शन है। आपने देखा, आपने इसको ओपन किया, ओपन करने के बाद आप ऐसा देख, आप ऐसा कह सकते हैं ना कि जो इसके निडल वाला पार्ट है, ये पार्ट क्या है हमारा छोटा है, ठीक है। और अगर हम इस निडल को निकाल दें तो ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये थोड़ा सा बड़ा है। तो अगर हम इसमें से एयर खींचते हैं तो बहुत आसानी से एयर आ जाएगी, मतलब आसानी से एयर चली भी जाएगी, आसानी से एयर आ भी जाएगी। लेकिन अगर हम इसके डायमीटर को कम करते हैं, डायमीटर अगर इसका हम छोटा कर देते हैं तो हमको यहाँ पे प्रेशर लगाना पड़ेगा, मतलब थोड़ी सी ताकत लग रही है, हवा खींचने में भी ताकत लग रही है, हवा डालने में भी ताकत लग रही है। तो ये जो कंडीशन होती है सेम इट इज कंडीशन हमारी कहाँ पर हो जाती है, रेस्पिरेटरी में, जो हमारे ट्रेकिया के अंदर ट्यूब्यूल्स पाए जाते हैं जिसको बोलते हैं tracheobronchial बोलते हैं, उसका जो डायमीटर होता है वो छोटा हो जाता है और हमको asthma हो जाता है। अगर सिंपली बात करें हम तो हमारा जो हमारा जो ब्रोंको डायमीटर होता है, ठीक है, जो ब्रोंको इसका डायमीटर होता है वो बेसिकली कम हो जाता है, जिसके वजह से हमारी सांस लेने की आदान प्रदान की जो प्रक्रिया होती है, हवा आने जाने की जो प्रक्रिया होती है वो हमारी कम हो जाती है। तो इससे हमको क्या होता है, घुटन के टाइप से महसूस होता है, इसको बोलते हैं हम सिंपली asthma. अब देखिए लैंग्वेज में बात करते हैं तो जो asthma होता है होता है क्रोनिक इन्फ्लामेटरी डिसऑर्डर होता है, किसका, एयरवेज के। अब बात आती है कि हमें बात यहाँ पर ये आती है कि मैंने यहाँ पर एक्यूट कहीं क्यों नहीं लिखा, यहाँ पर मैंने क्रोनिक ही क्यों लिखा। अगर एक्यूट asthma है तो उसको हम बोलते हैं राइनाइटिस। राइनाइटिस का मतलब क्या होता है, जैसे आपको बार बार जुकाम आता है, बार बार जुकाम होता है, बार बार आपको ऐसा लगता है बुखार आने लगता है, बार बार जुकाम होता है, लेकिन वो कंडीशन कुछ समय के लिए बनी रहती है तो वो कन्वर्ट हो जाती है किसमें, asthma.
अगर मैं आपको बात करूं, अगर कोई भी आप में अस्थमैटिक पर्सन ऐसा है जो वीडियो देख रहा है, तो अगर मैं आपकी शुरुआती दौर के बाद में बात करूं तो सबसे पहले आपको क्या हुआ था, सबसे पहले जुकाम। और जुकाम कैसे हो रहा था आपको हर तीसरे दिन पे, हर दूसरे दिन पे, या बेसिकली पांच दिन के अंदर अंदर आपको जुकाम हो जा रहा था। अगर आप मेडिकेशन ले रहे हैं तब भी, नहीं ले रहे हैं तब भी। तो धीरे धीरे आपने क्या किया, उसमें थोड़ा सा लापरवाही दिखाई। लापरवाही दिखाने का मतलब क्या है, आपने कोई परहेज नहीं किया। धीरे धीरे क्या है, asthma, asthma जो asthma इस समय है आपको asthma, ठीक है, जिसको स्नोफिल्स के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, स्नोफिलिया भी बोलते हैं। अगर यही और क्रोनिक कंडीशन में आ जाए तो उसको बोलेंगे क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। इसका मतलब क्या है, जो आपके ट्रेकिया के अंदर, लंग्स के अंदर जो पल्मोनरी वेन्स है वो जब डिस्ट्रैक्ट हो जाएगी, वो जब इन्फ्लेम हो जाएगी तो आपको क्या हो जाएगा, COPD हो जाएगा। तो यही अंतर होता है कि asthma में क्या होता है कि जो आपकी ब्रोंकियोल्स के ट्रेक्यूल्स होते हैं उसमें इन्फ्लामेशन हो जाती है, उसका जो डायमीटर होता है वो कम हो जाता है, और जो COPD होता है उसमें जो आपकी पल्मोनरी वेन होती है उसका डायमीटर कम हो जाता है। सिंपली आपको यहाँ पे डिफरेंट पता चल गया होगा, ठीक है। तो ये क्या होती है, क्रोनिक हमारी इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर होती है, जो कहां पर होती है, ट्रोकियोब्रोंकियोल में होती है। मैंने आपको एग्जांपल के तौर पे एक इंजेक्शन के माध्यम से समझाया कि कैसे डायमीटर घटने पर हमारा थोड़ा सा प्रेशर बनेगा। और जैसे कि आप जानते हैं कि जैसे अगर आप किसी चीज पे प्रेशर लगाते हैं तो वहां पे थोड़ी सी आवाज आनी वाजिब है, ठीक है। अब इसके लक्षण कौन कौन से हो सकते हैं, wheezing. Wheezing का मतलब होता है साउंड। देखिए अगर कोई अस्थमेटिक पेशेंट अगर वीडियो देख रहा है या आपके घर में कोई है, तो अगर वो रात में सोता है तो वहां पर क्या होता है, कुछ wheezing टाइप का होता है। मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपसे जैसे ये इंजेक्शन है, मैं अपने माइक के पास लेकर जाऊं और आपको सुनाऊं तो आपको सुनाई पड़ रहा होगा कि यहाँ पर आपको आवाज आ रही है। लेकिन उसके बाद अगर हम इस चीज को निकाल दें, उसके बाद आपको सुनाए तो क्या आपको आवाज आ रही है? बिल्कुल नहीं आ रही होगी। तो इसी को बोलते हैं wheezing. हालांकि ऐसी आवाज नहीं होती है, वो आवाज दूसरी टाइप की होती है, जैसे सीधा अगर हम देहाती लैंग्वेज में बोले तो घोर घा एक तरीके की, ठीक है। उसके बाद दूसरा देखें ब्रीथलेसनेस, मतलब आपको थोड़ा घुटन टाइप का होने लगता है। उसके बाद चेस्ट टाइटनेस, जैसे कफ जम जाता है तो आपको ऐसा लगता है कि वहां पे कोई आपको पत्थर रख दिया है। तीसरा चीज क्या है, coughing. Coughing तो सिंपली आप समझ सकते हैं कि म्यूकस का ज्यादा बनना, that's called coughing. Another reason इसके पीछे क्या क्या हो सकता है, एक्सेस म्यूकस, म्यूकस को हम सीधा कफ बोल सकते हैं, वहां पे म्यूकस ज्यादा बन जाना। एलर्जिक रिएक्शन, जैसे अगर आपको डस्ट एलर्जी है या किसी भी चीज से एलर्जी है, जैसे बहुत लोगों को बादाम से एलर्जी होती है, धूल धुआं, ठीक है, इस सबसे एलर्जी होती है, या फिजिकल एक्सरसाइज उन्होंने ज्यादा कर ली तो उससे एलर्जी होती है, तो इस कंडीशन में आपको asthma का अटैक आ सकता है। अब सिंपली अगर हम इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में बात करें तो जो हमारा asthma होता है वो होता क्या है और कैसे हो जाता है इसके बारे में, तो ये आपका लंग्स है। सिंपली देखिए मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं आपको समझाने के लिए थोड़ा सा यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है। ये आपका लंग्स है। लंग्स का अगर आपका एक सिरा हम थोड़ा सा मतलब बाहर ले लें, जैसे हमने यहाँ पे बाहर ले लिया एक सिरा, तो इसके अंदर देखिए हार्ट है, लंग्स है, यहाँ पे क्या होता है आप इंटेक कर रहे हैं क्या ऑक्सीजन, ठीक है, मतलब बाहर से हवा ले रहे हैं, ऑक्सीजन जा रही है, लेकिन वो ऑक्सीजन आपके लंग्स में जा रही है, फेफड़ा फूल रहा है, तो इसका मतलब क्या है वो इसके अंदर जा रही है, ठीक है। तो वहां पर हमारे क्या होता है ट्यूबुल्स लगे होते हैं जो क्या करते हैं हवा को पास करने का काम करते हैं।
अब ये ट्यूबुल्स है, अब इसका जब तक डायमीटर सही था, मतलब हम सिंपली बात करें तो इसका डायमीटर अगर इतना था तो ये सिंपली हवा को एयर पैसेज कर रहा था, लेकिन कंडीशन क्या हुई, हमको asthma हो गया। Asthma होने के बाद क्या हो गया, इसका जो डायमीटर था वो कुछ घट गया। अब जब डायमीटर घटेगा तो जहां हमारी यहाँ से एयर पास होगी, क्या उतनी अमाउंट में होगी, नहीं होगी। क्योंकि आप जानते हैं कि जब डायमीटर घटेगा तो वहां पे जो आवाजें आएंगी वो भी आपको आसानी से, जैसे सिंपली अगर आप जैसे पेन का कैप होते हैं, ठीक है, कैप को सिंपली आप ले लीजिए, उसको ओठ के पास लगा दीजिए और खस के फूंक मारिए तो आपको क्या एक सीटी की आवाज सुनाई पड़ेगी। सेम उसी प्रकार इसमें होता है कि जब इसका डायमीटर छोटा हो जाता है तो इसमें से जब हवा फ्लो होने लगती है तो इसका डायमीटर छोटे होने के कारण आपको एक wheezing साउंड मतलब सीटी की आवाज सुनाई देने मिलती है। तो सिंपली अगर हम बात यूं करें कि जो ये ट्यूबुल्स है, ट्यूबुल्स को मैंने यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है, ये इसका नॉर्मल एयर पैसेज है, ठीक है, यहाँ पर नॉर्मल एयर जा रही है। लेकिन अगर आपको asthma कंडीशन आ गया, अस्थमेटिक कंडीशन आ गया, तो यहाँ पर आपकी दो चीजें हो सकती है। पहला चीज क्या हो सकता है कि इस लेयर पे आपकी क्या हो सकती है, म्यूकस जम सकती है। अगर म्यूकस जमा, अगर इस लेयर पे आपके म्यूकस जमा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा कि इसका डायमीटर ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, ठीक है, और डायमीटर कम होगा तो ब्रीथलेसनेस होगी, इसी को बोलते हैं हम क्या, asthma. दूसरी बात क्या हो सकती है, Inflammation. Inflammation की कंडीशन क्या होती है कि जो ये आपकी सेल लाइनिंग होगी, ठीक है ना, ये जो लाइनिंग है, सेल मेम्ब्रेन है, ये क्या हो जाएगी, स्वेल कर जाएगी। अब स्वेल करने का मतलब क्या है, ये थोड़ी मोटी हो जाएगी। मोटी होने का मतलब क्या है कि इसका डायमीटर भी घटेगा। सारी बातें डायमीटर पे आकर के रुक रही है। अब डायमीटर पे ये घटा तो क्या, अब सिंपली हमारा जो एयर पैसेज है वो हमारे कम अमाउंट में, जैसे हमने हार्ट के केस में देखा था कि जब वो छोटी हो जा रही तो इसका डायमीटर कम हो जा रहा था, तो हमारा क्या था, हाइपरटेंशन बढ़ जा रहा था, प्रेशर बढ़ जा रहा था। उसी प्रकार से यहाँ पे जब Inflammation हो रहा है या म्यूकस का ज्यादा बन रहा है तो डायमीटर घट रहा है। डायमीटर घटने के कारण वहां पे जो प्रेशर बढ़ रहा है, अब प्रेशर बढ़ेगा तो भाई आपको ब्रीथलेसनेस, घुटन वगैरह तो आपको जाहिर सी बात है कि सुनाई ही देगी। उसके बाद asthma जो होता है वो दो टाइप का होता है, एक एपिसोडिक होता है, एक इंट्रिंसिक होता है। एपिसोडिक का मतलब क्या होता है कि मतलब एक एपिसोड में, जैसे आपने सुना होगा एपिलेप्टिक, वो एपिसोडिक होता है। इसका मतलब क्या है कि वो एक महीने में या दो महीने में ऐसे आता है, ठीक है, लेकिन ये कुछ बहुत ही कम परसेंट में पाया जाता है, ठीक है, ये स्टेटस होता है बहुत ही कम परसेंट में पाया जाता है। लेकिन जो इंट्रिंसिक asthma है वो क्या होता है कि अगर जैसे आपको एग्जांपल के तौर पे किसी चीज से एलर्जी है, धूल से धुआं से एलर्जी है, तो अगर आपके पास धूल धुआं आया तो सिंपली क्या हो जाएगी, आपको asthma हो जाएगी। मतलब इसका कोई टाइम फिक्स नहीं होता है, ये आपको डायरेक्टली आ सकता है, कभी भी आ सकता है। तो सिंपली यह था थोड़ा सा asthma, यहाँ पे जितना भी एसेंशियल था वहां पर मैंने आपको बताया। अब आगे चलते हैं इससे क्लासिफिकेशन के बारे में और एंटी अस्थमेटिक ड्रग के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले बात आती है कि एंटी अस्थमेटिक ड्रग होती क्या है। अब आप लोग यहाँ पर एक गलती करते हैं। सबसे पहले आप क्या करते हैं कि एंटी अस्थमेटिक ड्रग क्या है, तो सिंपल आप लिख देंगे कि the drug use in the asthma called anti asthmatic drug, लेकिन आपको बिल्कुल वहां भी ऐसा नहीं लिखना है। जो एंटी अस्थमेटिक ड्रग होती है वो क्या करती है, म्यूकस के सिक्रेशन को कम करेगी या म्यूकस को क्या करेगी, पतला करेगी, थिन करेगी, ठीक है। दूसरी बात, Inflammation ऑफ the vessels को डिक्रीज करेगी, मतलब जो Inflammation है उसको डिक्रीज करेगी, या, या और ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स को, जो ट्रेकिया के ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स है उसको क्या करेगी, डायलेट कर देगी, उसी को बोलते हैं एंटी अस्थमेटिक ड्रग। अगर हम सिंपल यूं बोले कि ऐसी ड्रग जो हमारे mucus secretion को कम करती है, Inflammation को कम करती है और ट्रेकिया के ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स को डायलेट करती है, उसका यूज किया जाता है asthma के ट्रीटमेंट में, उनको हम बोलते हैं anti asthmatic drug. और सिंपली अगर आपको इसको जैसे आपने डेफिनेशन दी तो आप यहाँ पे दे दीजिए, आप यहाँ पर एक वेजल्स बना दीजिए, स्मूथ मसल्स बना दीजिए या एयर पैसेज बना दीजिए, वहां पर आप थोड़ा सा Inflammation दिखा दीजिए और साथ में म्यूकस दिखा दीजिए। अब आपका क्या है कि एयर को बहुत ही कम मात्रा में पासेज हो रही है, आपने क्या किया एंटी अस्थमेटिक ड्रग का यूज किया, उसने क्या किया कि यहाँ पे जो भी म्यूकस है, Inflammation है वो घटा दिया, मतलब खत्म कर दिया, जिसकी वजह से आपका जो नॉर्मल एयर पैसेज है वो फिर से कैरी आउट होने लगा। अब आते हैं इसके क्लासिफिकेशन के बारे में, मतलब जो एंटी अस्थमेटिक ड्रग है उसके क्लासिफिकेशन के बारे में। सबसे पहले बात आती है, ये तीन टाइप के होते हैं, एक होता है Bronchodilator, दूसरा होता है एंटी इंफ्लेमेटरी एजेंट, तीसरा होता है एंटी एलर्जिक। Bronchodilator का मतलब क्या होता है कि जो आपके ब्रोंकॉल्स होते हैं, जो वेजल्स होते हैं, उनको डायलेट करते हैं, जैसा कि यहाँ पर आपने देखा। उसके बाद एंटी इंफ्लेमेटरी जो Inflammation को कम करते हैं। एंटी एलर्जिक का मतलब क्या है कि जैसे आपको धूल धुएं वगैरह से एलर्जी है तो उसको भी रोकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एंटी एलर्जी की सिंपल एक ही ड्रग है, उसका नाम क्या है, ओमेलेजुआ, ठीक है। मैम इसके हमारे पास किस कोई भी एग्जांपल के तौर पे इस पर हमारे पास कोई ड्रग नहीं है। आगे चलते हैं, हम क्या बात करते हैं ब्रोंकोडायलेटर्स में। तो इसमें जो होता है ये भी हमारे दो टाइप के होते हैं, ठीक है ना। बेसिकली तो हमारे तीन टाइप के होंगे और तीनों टाइप के बारे में हम देखेंगे आज की इस वीडियो में। पहला आता है कौन सा, एडिनर्जिक रिसेप्टर एगोनिस्ट। इसमें दो टाइप के होते हैं, एक होता है बीटा टू सेलेक्टिव एगोनिस्ट, एक होता है नॉन सेलेक्टिव, मतलब बीटा वन पे भी काम कर सकता है, बीटा टू पे भी काम कर सकता है। अब इसमें बीटा टू एगोनिस्ट में दो टाइप के होते हैं, एक शॉर्ट एक्टिंग होता है, एक लॉन्ग एक्टिंग होता है, ठीक है। अब शॉर्ट एक्टिंग में जैसे आपका सल्ब्यूटामाल हो गया, टर्ब्यूटालिन हो गया। अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको दिखाने की कोशिश करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको एक मतलब कफ सिरप दिखा रहा हूँ, टर्ब्यूटालिन। सिंपली आप देख सकते हैं कि जो टर्ब्यूटालिन है, टर्ब्यूटालिन के साथ साथ मैं आपको सल्ब्यूटामाल भी दिखाना चाहता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर लीवोसल्ब्यूटामाल यहां पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, सल्ब्यूटामाल है। तो ये कौन सी ड्रग हमारी होगी, शॉर्ट एक्टिंग, मतलब अगर जो आपका सिरप यूज कर रहे हैं जिसमें आपको टर्ब्यूटालिन देखने को मिले तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, वो आपका शॉर्ट एक्टिंग ड्रग हो जाएगी। दूसरी बात आती है सल्मेट्रॉल और फॉर्मेट्रॉल, ठीक है। इसका भी मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे दिखा सकता हूँ कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा क्या है, सल्मेट्रॉल है, ठीक है। ये फ्लूटोकॉर्टिसोन जो है ये हमारा अभी आगे देखेंगे, इसके क्लासिफिकेशन में ही है, ये हमारा कॉर्टिको ग्लूकोकॉर्टिको स्टेरॉइड होता है, ठीक है। उसके बाद में फॉर्मेट्रॉल होता है, फॉर्मेट्रॉल आपको मिलेगा कहाँ पे, एक आता है फ्यूरोकॉर्ट नाम के ड्रग, ठीक है, वहां पर भी आपको मिलेगा। ये बेसिकली लॉन्ग एक्टिंग होते हैं और इनहेलेशन में आते हैं ये। उसके बाद इसमें जो होते हैं हमारे दूसरी ड्रग नॉन सेलेक्टिव में होते हैं, जैसे अल्फा बीटा एगोनिस्ट में एड्रेनलिन होती है, एपिनेफ्रिन, इसका यूज ज्यादा नहीं किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आइसोप्रेनालिन एंड मेटो मेटो प्रोट्रीनियन, ठीक है, ये ड्रग यहाँ पर आती है बीटा, इसका कोई भी ज्यादा बेसिकली यूज नहीं किया जाता है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में या asthma में, इसलिए मैंने इसका कोई भी एग्जांपल मेरे पास नहीं है यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट ड्रग आती है Anti-muscranic agents, जिसमें आता है ipratropium bromide and tiotropium bromide. देखिए ये जो ड्रग होती है ये ड्रग इनके साथ, मतलब जो शॉर्ट एक्टिंग ड्रग है ना, इनके साथ में मिला के दी जाती है। कहाँ पे, जब हमारी पल्मोनरी वेन्स जो होती है वहां पे जब इन्फ्लामेशन, सीधा बोले तो जब हमको COPD हो जाता है तब इन ड्रग को हम सल्ब्यूटामॉल या टर्ब्यूटालिन के साथ में देते हैं। तो सिंपली हमारे क्या है ब्रोंकोडायलेटर्स, इसके बारे में भी हम आगे जस्ट फार्माकोलॉजी पढ़ेंगे। उसके बाद आती है मेथाइल जेंथिन, जिसमें आती है, जिसको बोलते हैं फास्फोडाइस्ट्रेज inhibitor. एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि ये जो आपकी है, आप सिंपली देख सकते हैं कि ये थियोफाइलिन एंड इटोथियोफाइलिन की ड्रग है, ठीक है। सिंपली ये इंजेक्शन फॉर्म में है और ये हमारी किस फॉर्म में, एक टेबलेट फॉर्म में भी आती है। तो हमारे जो आते हैं थियोफाइलिन, डॉक्सीफाइलिन, एमाइनोफाइलिन, ठीक है, या ड्यूटोफाइलिन भी आती है, डेरीफाइलिन भी आती है। डेरीफाइलिन इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग है जो कि आपको बेसिकली हर मेडिकल पे देखने को मिलेगी। उसके बाद दूसरी जो कैटेगरीज की होती है anti inflammatory agent. Anti inflammatory agent का मतलब क्या हो जाएगा कि जो इन्फ्लामेशन को कम करेंगे। अब इन्फ्लामेशन को बहुत सारे एजेंट कम करते हैं, कौन कौन से गाएंगे, जैसे पहला आ गया ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड में पहला आता है इनहेल्ड और दूसरा आता है सिस्टमिक। इनहेल्ड में बेक्लोमेथासिन। बेक्लोमेथासिन का मेरे पास एग्जांपल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एरोकॉट सिप्ला का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपको दिखाई दे रहा है तो बेक्लोमेथासिन डाइप्रोपियोनेट आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो बेक्लोमेथासिन डाइप्रोपियोनेट हो गया। उसके बाद ब्यूडेसोनाइड, ब्यूडेसोनाइड तो मेरे पास इसमें नहीं है, लेकिन एक आता है फोराकार्ट 400 नाम का, वहां पर आपको ब्यूडेसोनाइड का देखने को मिलेगा। और फ्लूटोकॉर्टिसोन प्रोपियोनेट आप सिंपली यहाँ पे भी देख सकते हैं, फ्लूटोकॉर्टिसोन प्रोपियोनेट किसके साथ, सल्मेट्रॉल के साथ दिया गया। ये क्या है, इनहेलर है, ठीक है, आप देख सकते हैं कि इनहेलर है, तो इनहेलर में दिया गया है फ्लूटोकॉर्टिसोन प्रोपियोनेट, सिंपल। उसके बाद आता है हमारा क्या, सिस्टमिक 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 इनहेलेशन, मतलब सिस्टमिक मतलब कहने का या तो इंजेक्शन के द्वारा उसको लेते हैं या तो हम ओरली लेते हैं। इसमें जो पहली ड्रग आती है मतलब प्रेडनिसोलिन आती है। सिंपली आप देख सकते हैं कि ये जो ड्रग है, आप यहाँ पे नाम इसका देख सकते हैं प्रेडनिसोलिन डाई डाई सेपरेट लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो ये हमारी ये ड्रग हो गई। उसके बाद इसमें जो दूसरी ड्रग लिखा गया हाइड्रोकॉर्टिसोन है। हाइड्रोकॉर्टिसोन में आप सिंपली ये देख सकते हैं ये हमारी हाइड्रोकॉर्टिसोन का इंजेक्शन है जिसको प्राइमाकार्ट के नाम से जाना जाता है, ठीक। उसके बाद मास्ट स्टेबलाइजर होते हैं जिसमें आपको क्या होता है नेडोक्रोमिल सोडियम होता है, कीटोटिफेन होता है और क्रोमोलिन सोडियम। इसका यूज नहीं किया जाता है बेसिकली, इसका यूज कहाँ पे किया जाता है, जब COPD होता है तब। उसके बाद आता है ल्यूकोट्रिएन्स inhibitor. ल्यूकोट्रिएन्स inhibitor अगर आपने फार्माकोलॉजी पिछले सेमेस्टर में थर्ड यूनिट में पढ़ा होगा तो वहां पर आपने पढ़ा होगा क्या, एक पाथवे ल्यूकोट्रिएन्स वहां पे बन रहा था, वहां पे ल्यूकोट्रिएन्स का एंटागोनाइज कर रहे थे तो उसकी वजह से इन्फ्लामेशन कम हो रहा था। उसमें हमारी यहाँ पे जो ड्रग आ रही है रेस्पिरेटरी मोंटेल्यूकास्ट, मोंटेल्यूकास्ट का एग्जाम्पल मेरे पास भी रखा हुआ है, देखिए ये रहा, ये रहा आपका मोंटेल्यूकास्ट। सिंपली आप देख सकते हैं कि मोंटेल्यूकास्ट है जिसको यूज किया जाता है कहाँ पे, रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन वगैरह में। इसकी जो पोटेंट ड्रग आती है वो आती है क्या, ज़ाफिरलुकास्ट। एल्टी सिंथेसिस इनहिबिटर में आपका होता है जिलिटोन। जिलिटोन का यूज वैसे नहीं किया जाता है क्योंकि इसका जो यूज किया जाता है वो बेसिकली गाउट वगैरह में यूज किया जाता है।
तो यहाँ पर आपकी क्या था, सिंपली ये क्या था हमारा क्लासिफिकेशन, ठीक है। जो थर्ड क्लासिफिकेशन था एंटी एलर्जिक, मैंने उसकी ड्रग वहीं पे बता दी थी। अब बात आती है जो हमारी ड्रग हम यूज कर रहे हैं, जैसे ब्रोंकोडायलेटर के बारे में आज बात करेंगे, तो ऐसी ड्रग जो ब्रोंकोल्स को डायलेट कर दे उनको बोलते हैं ब्रोंकोडायलेटर्स। इसकी हम फार्माकोलॉजी यहाँ पर आप आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम अगर डेफिनेशन के बारे में बात करें तो ब्रोंकोडायलेटर्स क्या है। ब्रोंकोडायलेटर्स एस एजेंट है, वो क्या करते हैं, वाइडन दी एयर पैसेज। और वाइडन का मतलब वाइड, वाइड का जैसे आप क्रिकेट देखते हैं तो वाइड बॉल जाती है तो बाहर से जाने का मतलब होता है, तो वही बता रहे कि वाइड, वाइड का मतलब क्या था, फैला देना। तो ठीक है, तो जो ब्रोंकोडायलेटर एजेंट ऐसे एजेंट होते हैं कि जो एयर पैसेज जो कि ट्यूबुल्स होते हैं उनको वाइड कर देते हैं, उसको फैला देते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, रिलैक्स हो जाता है क्या, ब्रोंकियल स्मूथ मसल। और जब रिलैक्स हो जाएगा तो एयर का पैसेज आसानी से हो सकेगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे कॉन्ट्रिक्शन हो रखा है, म्यूकस जमा रखा है, Inflammation हो रखा है, यहाँ से कर जो हमारी एयर है वो पैसेज नहीं हो पा रही है। और यहाँ पर आप देखते हैं जैसे कि आपने ब्रोंकोडायलेटर का यूज किया, यहाँ से एयर आराम से पैसेज हो पा रही है। अब यहाँ पर बात आती है एड्रेनर्जिक रिसेप्टर एगोनिस्ट। इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है, जो सबसे पहले जो ड्रग है वो कौन सी है, एडिनर्जिक रिसेप्टर एगोनिस्ट, जिसमें कौन सी आती है आपकी बीटा रिसेप्टर, मतलब ऐसे एजेंट जो बीटा रिसेप्टर पे जाकर के बाइंड करते हैं या बीटा वन रिसेप्टर पे जाकर के बाइंड करते हैं उनको बोलते हैं एडिनर्जिक रिसेप्टर एंटागो सॉरी एगोनिस्ट। अब ये क्या करते हैं, ट्रेकियल स्मूथ मसल्स को क्या करते हैं, डायलेट कर देते हैं। अब कैसे डायलेट करेंगे, इसका जो फार्माकोलॉजिकल मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होगा वहां पर हम सिंपली देखेंगे। तो जब सबसे पहले आता हमारा क्या mechanism of action of the beta agonist, ठीक है, एडिनर्जिक एगोनिस्ट। तो सिंपली अगर आपने क्या किया, एडिनर्जिक एगोनिस्ट लिया, जैसे सल्ब्यूटामॉल, एग्जांपल जैसे मैंने आपको क्लासिफिकेशन में बताया कि सल्ब्यूटामॉल या आप सल्मेट्रॉल भी ले सकते हैं, ठीक है। वो क्या किया, बीटा रिसेप्टर, देखो बीटा एगोनिस्ट ले रहे हो तो बीटा रिसेप्टर से जाकर बाइंड करेगा। अब वहां पर जो बाइंड करने के बाद क्या बनाएगा, एक्टिवेट कर देगा जीएस को। अब जीएस क्या है, जीएस हमारे क्या होते हैं, जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर के हमारे स्टिमुलेंट होते हैं। अगर आपको कहीं पे जीएस लिखा है दे रखा है तो जीएस का मतलब क्या होता है कि वो हमारे क्या होते हैं, स्टिमुलेटर होते हैं। और स्टिमुलेटर किसके होंगे, जीपीसीआर के होंगे। तो अगर हमारा यहाँ पे जैसे ही जीएस स्टिमुलेट हुआ मतलब एक्टिवेट हुआ तो वो क्या करेगा, जीपीसीआर मतलब जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर को स्टिमुलेट कर देगा। अब जैसे ही आपका मतलब ये जीपीसीआर जैसे ही स्टिमुलेट हुआ वो क्या कर देगा, कंसंट्रेशन बढ़ा देगा किसके, साइक्लिक एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट के, मतलब सीएएमपी की जो कंसंट्रेशन होगी इंट्रासेलुलर मतलब इनसाइड द सेल, उसकी कंसंट्रेशन बढ़ा देगा। अब यहाँ पर आपकी दो कंडीशन आएगी, एक कंडीशन तो आप डायरेक्ट लिख सकते हैं कि यहाँ पर कैल्शियम चैनल इंक्रीज हो जाएगा, लेकिन हमको सिस्टमेटिक ढंग से आगे चलते हुए पर कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए चलना है, इसीलिए हम बेसिक से उठा करके फिर आपको एकदम फाइनल तक पहुंचाएंगे। तो पहला काम इसने क्या किया कि जो साइक्लिक थ्री फाइव एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट है उसका इंट्रासेलुलर कंसंट्रेशन बढ़ा दिया। अब जैसे ही यहाँ पर ये इंट्रासेलुलर कंसंट्रेशन बढ़ेगा, यहाँ पर ये दो काम करेगा। एक काम करेगा कि ये सी एम पी मतलब कि लेवल को बढ़ाएगा, वो क्या कर देगा, जो साइटोकाइनिन्स होते हैं जो कि इन्फ्लामेटरी मीडिएटर्स होते हैं उनकी कंसंट्रेशन को इनहिबिट कर देगा। अब जब उनकी कंसंट्रेशन इनहिबिट हो जाएगी तो वहां पर आपकी जो इन्फ्लामेशन है वो ठीक हो जाएगी। अब दूसरी बात करते हैं जो हमको यहाँ पे बेसिकली इफेक्टिव जो चाहिए उसके, तो जैसे ही आपका ये, ये सी ए एम पी एक्टिवेट हुआ, आपको बुक में देखने को मिलेगा वो ए एम पी को एक्टिवेट करके सीधा क्या कर देते हैं, ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स कर देते हैं। लेकिन यहाँ पे इसके बीच का भी प्रोसेस होता है क्या, कि जैसे ही ये आपका cyclic three five di adenosine monophosphate activate होगा, ये क्या करेगा, फास्फोरिलेटेड मायोसिन लिंक चेन का, जिसको एमएलसीके बोलते हैं, ये यहां पर आकर एक्ट करेगा और इसको बात करेगा किसमें, डीफॉस्फोरिलेटेड एमएलसीके में चेंज कर देगा। अब जैसे ही आपका जो डी एमएलसीके है वो डीफॉस्फोरिलेट हो जाएगा, वो क्या कर देगा, सॉरी कैल्शियम चैनल को ये ब्लॉक कर देगा। अब जैसे ही कैल्शियम चैनल को ये ब्लॉक कर देगा तो ये क्या करेगा, आल्सो रिड्यूस कर देगा पोटेशियम लेवल को, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आपका कैल्शियम लेवल या कैल्शियम ब्लॉकर हुआ, कैल्शियम चैनल ब्लॉक हुआ तो आपका सोडियम कंसंट्रेशन भी घटेगा, साथ साथ में आपका पोटेशियम, इसका मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर हाइपर पोलराइजेशन की कंडीशन आपको देखने को मिलेगी। इसका मतलब क्या है, नेगेटिविटी आपके इनसाइड द सेल ज्यादा हो जाएगी और positivity out of the cell ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो आप समझ सकते हैं कि जो कैल्शियम होता है रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, पोटेशियम एंड सोडियम के आयन आयनाइजेशन के लिए, मतलब आदान प्रदान के लिए। तो सिंपली जैसे यहाँ पे कैल्शियम का लेवल घटा, जैसे कि आप जानते हैं जो कैल्शियम होता है वो कॉन्ट्रेक्शन कराने के काम में आता है, जैसे कैल्शियम का लेवल घटेगा तो वहां पर हमारा क्या जाएगा, मायोसिन एक्टिन फिलामेंट में जो होता है वो कैल्शियम का घटेगा और आपकी जो ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स होगी वहां पे वो रिलैक्स कर जाएगी। ये आपका पहला एक्शन हो गया। दूसरा क्या करेगा कि जब आपका सीएमपी का मतलब जो साइक्लिक थ्री फाइव एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट है उसका जब लेवल बढ़ेगा तो ये साइटोकाइनिन्स और जो इन्फ्लामेटरी मीडिएटर होते हैं उसकी रिलीज को इनहिबिट करेगा। तो सिंपली आपका इन्फ्लामेशन भी कम हो जाएगा, म्यूकस भी कम हो जाएगा, डायलेशन भी हो जाएगा। अब डायलेशन हो जाएगा तो आपका जो asthma हो जाएगा वो ट्रीटमेंट हो जाएगा उसका। अब जो हम Bronchodilator लेते हैं इसके फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के बारे में पढ़ते हैं। जैसे मैंने स्पेसिफिक ड्रग का नहीं, मैंने आपको एक सिंपल बताया हुआ है जो कि आप हर ड्रग में यूज कर सकते हैं, मतलब कॉमन बताया हुआ है। तो सबसे पहले यूरिनरी सिस्टम पे क्या काम करेगा, ये यूट्रिन स्मूथ मसल्स जो होती है उसको रिलैक्स कर देगा, क्योंकि आप जानते हैं कि यूट्रिन भी आपका क्या होता है, वहाँ पे स्मूथ मसल्स होता है, और जो Bronchodilator अगर वहाँ पर आपके स्मूथ ट्रेकिया के स्मूथ मसल्स को भी रिलैक्स करेगा तो सिंपल सी बात है कि यूरिनेशन सिस्टम में भी ये स्मूथ मसल्स को ये रिलैक्स करेगा। उसके बाद आता है जीआईटी पे, मतलब कि गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट पे क्या काम करेगा, ये जो उस पर रिलैक्सेशन स्फिंक्टर्स होते हैं, स्फिंक्टर्स का मतलब क्या होता है, जैसे आपका इसोफेगस है, इसोफेगस के बाद क्या स्टमच आया तो वहां पर आपकी एक सेल होती है उसको बोलते हैं स्फिंक्टर, जो कि आप पर ढक्कन का काम करता है। तो उस स्फिंक्टर को क्या कर देगा, रिलैक्स कर देगा। हार्ट पे इसका ज्यादा एक्शन नहीं होता है simply, and inhibit the release of histamine from the mast cell. और ये क्या करते हैं कि हिस्टामिन के रिलीज को ये क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं फ्रॉम the mast cell. उसके बाद ड्रग इंटरेक्शन के बारे में बात करें तो अगर आप इसको बीटा ब्लॉकर के साथ में लेते हैं, एटिनोलॉल, प्रोपेनोलॉल, इसके साथ में लेते हैं तो ये क्या करेगा, इसकी जो एक्टिविटी होगी वो इनहिबिट हो जाएगी। इसका मतलब क्या है कि आप बीटा ब्लॉकर के साथ में इस ड्रग को नहीं ले सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये बीटा रिसेप्टर को एक्टिवेट कर रहा है और जब आप इसके साथ बीटा ब्लॉकर ले लेंगे तो क्या करेगा, बीटा को ब्लॉक कर देगा, बीटा रिसेप्टर को ब्लॉक कर देगा। तो सिंपल सी बात है, आपको एक्टिविटी वहां पे देखने को नहीं मिलेगी। उसके बाद mono mono amino oxidase enzyme जो होते हैं उसके साथ अगर आप उस इनहिबिटर के साथ में अगर आप ले रहे हैं तो इसकी जो एक्टिविटी हो जाएगी वो बढ़ जाएगी, क्योंकि इसका डिग्रेडेशन वहाँ पे नहीं हो पाएगा। एंड एनास्थेटिक ड्रग के साथ ले रहे हैं, जैसे आप सिंपल से बात करें तो जैसे लोकल एनेस्थेटिक जो ले लेंगे, या आप सिंपल सी बात करें लोकल एनेस्थेटिक ड्रग ले रहे हैं या कोई भी ड्रग एनेस्थेटिक ड्रग ले रहे हैं, तो आपको वेंट्रिकुलर एरिथमिया होने के वहाँ पे ज़्यादा चांसेस है, जैसे कीटोप्रोफोन हो गया, ठीक है, ईटीसी वगैरह हमारे आते हैं किसमें, इसी एनेस्थेटिक ड्रग के अंतर्गत में आते हैं। अब इसके ड्रग के बारे में बात करें कि इसमें कौन कौन सी ड्रग है, तो सबसे पहले जो ड्रग आती है सल्ब्यूटामाल, ठीक है। आप सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको देखने को मिला है लीवोसल्ब्यूटामाल, ये क्या है हमारी ओरल है, ठीक है। लेकिन एक चीज मैं आपको और दिखाना चाहता हूँ, मेरे पास एक सैंपल और है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, सॉरी थोड़ा लेट हो रहा है। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी लीवोसल्ब्यूटामाल लिखा हुआ है, देखिए लीवोसल्ब्यूटामाल लिखा हुआ है, तो इसका मतलब रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन का क्या हो जाएगा, ओरल भी होगा और इनहेलेशन भी होगा। इसका जो मेटाबॉलिज्म होगा वो लीवर में होगा, एलिमिनेशन इसका कहाँ पर होगा, यूरिन में होगा, वो भी अनचार्ज फॉर्म में होगा, और इसकी जो हाफ लाइफ होगी वो पाँच से तीन घंटे के करीब में होगी। एडवर्स इफेक्ट जो सारे के कॉमन, जैसे हाइपोकैलेमिया, अभी जस्ट मैंने आपको बताया कैल्शियम चैनल ब्लॉक होगा तो पोटेशियम चैनल भी क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा। इंसोमिया, इसका मतलब क्या, नींद में चलने की बीमारी, डिजीनेस, हाइपरटेंशन, टेकीकार्डिया, वॉमिटिंग। क्योंकि जब बीटा होता है, बीटा रिसेप्टर होता है, वो हार्ट में पाया जाता है, जो क्या करता है हमारे हार्ट को डायलेट करता है। लेकिन अगर आप ये ड्रग लेते हैं तो हमारे हार्ट को क्या कर देगा, वो कॉन्ट्रेक्ट कर देगा, वहाँ की मसल्स को कॉन्ट्रेक्ट कर देगा, जिसकी वजह से आपको हाइपरटेंशन एंड टेकीकार्डिया देखने को मिलेगा, ठीक है। वोमिटिंग भी आपको यहाँ पे इसका एडवर्स एक्शन हो सकता है। उसके बाद आता है टर्ब्यूटालिन। टर्ब्यूटालिन में सिंपल आप देख सकते हैं यह कफ सिरप आता है टर्ब्यूटालिन सल्फेट के नाम से, तो इसका जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है वो ओरल होता है। यही एक ऐसी ड्रग होती है जो कि प्रेगनेंसी के केज में इसको इंटेक किया जा सकता है। बाकी की जितनी भी ड्रग, मतलब जो सल्ब्यूटामाल, सल्मेट्रोलाल, एड्रेनालाल, ठीक है, ये सारी जो ड्रग होती है वो प्रेगनेंसी में नहीं ली जाती है, लैक्टेटिंग मदर को नहीं दी जा सकती है। ये जो ड्रग होती है टर्ब्यूटालिन, ये प्रेग्नेंट वुमेन को दी जा सकती है। इसका एडमिनिस्ट्रेशन ओरल रूट से होता है, इसका मेटाबॉलिज्म लीवर में होता है, एलिमिनेशन इसका यूरिनेशन में होता है और हाफ लाइफ इसकी ग्यारह से सोलह घंटा होती है। बाकी के एडीआर इसके सेम हो जाएंगे। उसके बाद है सल्मेट्रॉल। सल्मेट्रॉल जैसे अभी मैंने आपको जस्ट दिखाया था सल्मेट्रॉल, ठीक है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं सल्मेट्रॉल है, ठीक है। सल्मेट्रॉल आप क्या कहते हैं, इनहेलेशन। देखिए डब्बा क्या है, ये हमारा इनहेलर है, ठीक है। तो इनहेलेशन के माध्यम से लेते हैं और जो इसका मेटाबॉलिज्म होता है इंट्रोहिपैटिक रिसर्कुलेशन के माध्यम से होता है, इसलिए जो इसका आधा पार्ट होता है मतलब अट्ठावन परसेंट होता है फीकल मटेरियल के साथ और तेईस परसेंट इसका जो भाग होता है वो यूरिन के साथ एलिमिनेट होता है और इसकी जो हाफ लाइफ होती है वो पाँच घंटे के करीब में होती है।
अब जो एड्रेनलिन होता है इसको पेरेंटल रूट से, आइसोप्रेनालिन को भी पेरेंटल रूट से दिया जाता है। इसका मेटाबॉलिज्म लीवर में, एलिमिनेशन दोनों का यूरिन में होता है। हाफ लाइफ ये शॉर्ट एक्टिंग ड्रग होती है, जैसे कि मैंने आपको क्लासिफिकेशन में बताया था। उसके बाद आता है मेटोप्रोट्रिनोलॉल, इसका जो होता है ओरल, पेरेंटल और इनहेलेशन तीनों रूट से रहता है। लीवर में इसका मेटाबॉलिज्म होता है, एलिमिनेशन इसका लीवर यूरिन में होता है। उसकी जो हाफ लाइफ होती है तीन से छः घंटे के करीब में होता है। कॉन्ट्राइंडिकेशन, अगर हम pregnant women, lactating women and heart patient को नहीं दे सकते, एक्सपेक्ट टर्ब्यूटालिन। अब इसका यूज के बारे में बात करें तो asthma में यूज होता है, COPD में यूज होता है, क्रोनिक राइनाइटिस में यूज होता है एंड यूटेरिन रिलैक्सेंट में भी इसका यूज किया जाता है। सिंपली अभी तक आपने ब्रोंकोडायलेटर में जो हमारे एड्रेनर्जिक रिसेप्टर होते हैं, एगोनिस्ट होते हैं, उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, उसकी ड्रग के बारे में पढ़ा। अब दूसरा आता है फास्फोडाइस्टेज इनहिबिटर, जिसको मेथाइल जेंथिन के नाम से भी जानते हैं। ये क्या करते हैं, सिंपली क्या करते हैं, फास्फोडाइस्टेज एंजाइम को क्या करते हैं, इनहिबिट कर देते हैं। अब बात आती है कि जो फास्फोडाइस्टरेज एंजाइम होते हैं वो करते क्या है, रिस्पॉन्सिबल होते हैं किसके, सीएमपी के डिग्रेडेशन के लिए। जैसा कि अभी हमने जस्ट अभी देखा था, अगर सीएमपी का लेवल हमारा बढ़ेगा, क्या अगर सीएमपी का लेवल हमारा बढ़ेगा तो हमारा जो कैल्शियम चैनल होगा वो ब्लॉक कर जाएगा। अब जब कैल्शियम चैनल ब्लॉक हो जाएगा तो सिंपल सी बात हमारा डायलेशन हो जाएगा। तो अगर ये जो फास्फोडाइस्टरेज एंजाइम है, अगर ये सीएमपी के साथ में जाकर इंटरेक्ट किया तो ये क्या कर देगा, इसको डिग्रेडेट कर देगा, जिसकी वजह से आपको Inflammation भी हो जाएगा। क्योंकि हमने सेकंड मैकेनिज्म ये देखा था कि जो सीएमपी होता है जब एक्टिवेट होता है तो जो हमारे Inflammation mediator होते हैं जैसे साइटोकाइनिन्स वगैरह, तो उसको भी क्या करता है, इनहिबिट कर देता है, उसके सिंथेसिस को इनहिबिट कर देता है। तो अगर हम फास्फोडाइस्टरेज को ही इनहिबिट कर देंगे तो यहाँ पर हमारा दोनों काम हो जाएगा, हमारा ब्रोंकोडायलेशन भी हो जाएगा और Inflammation भी हमारा वहां पे कम हो जाएगा। तो responsible for the CMP degradation ये रिस्पॉन्सिबल होता है, इसलिए इसको हमको इनहिबिट करते हैं। ये क्या करते हैं, एडिनोसिन के मतलब जो एक्शन होता है उसको भी एंटागोनाइज कर देते हैं। अब एडिनोसिन डाइफॉस्फेट का आप जानते ही होंगे कि वो मार्शल से पाया जाता है और क्या करता है आपका ब्रोंको कॉन्ट्रेक्शन करा देता है, मतलब जबकि ब्रोंकियल्स होती है उससे कॉन्ट्रेक्शन करवा देता है। इसका दो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यहीं पर आप समझ लीजिए। ये सिंपली क्या करेगा, फास्फोडाइस्टरेज एंजाइम को इनहिबिट करेगा, जिसकी वजह से सीएमपी का डिग्रेडेशन नहीं हो पाएगा। और दूसरा क्या करेगा, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट के एक्शन को एंटागोनाइज कर देगा, जिसकी वजह से आपका ब्रोंको कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो पाएगा। अब इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में बात करें तो सिंपली यह एगोनिस्ट, देखिए यहाँ पर आपके चैनल है, ये आपका क्या है, एडिनोसिन साइक्लेज है, ये आपका क्या है, ग्वानिलिन साइक्लेज है। तो यहाँ से आपका आदान प्रदान हो रहा है, इनफ्लेक्स रिफ्लेक्स हो रहा है। तो जैसे यहाँ पे एगोनिस्ट किया तो ये क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा। आपकी जो एटीपी होगी वो एटीपी कन्वर्ट हो जाएगी सीएएमपी में, और जो सीएमपी होगा अगर वो मतलब फास्फोडाइस्टेज एंजाइम में आएगा, मतलब उसके साथ काम करेगा तो बदल जाएगा किसमें, एडिनोसिन मोनोफॉस्फेट में, और मोनोफॉस्फेट क्या करा देगा, आपका कॉन्ट्रेक्शन करवा देगा। लेकिन अगर हम यहाँ पे थियोफाइलिन यूज कर देंगे तो जो हमारी जो ये फास्फोडाइस्टेज एंजाइम होगा ये इसको इनहिबिट कर देगा और जो आपका सीएमपी बना रहेगा। अब ये सीएमपी क्या करेगा, सिंपल जाकर कैल्शियम चैनल को ब्लॉक कर देगा और आपको वहां पे ब्रोंकोडायलेशन करा देगा। दूसरी बात करें तो ग्वानिलिन साइक्लेज जो होगा यहाँ से भी जब एगोनिस्ट बाइंड करेगा तो ये भी एक्टिवेट हो जाएगा और ये क्या करेगा, जीटीपी मतलब ग्वानिलिन ट्राइफॉस्फेट किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सीजीएमपी में। अब ये सीजीएमपी दो चीज करेगा, ये क्या करेगा, फास्फोडाइस्टेज के साथ मिलकर Inflammation करेगा और दूसरा क्या करेगा, जीएमपी बनाएगा। जीएमपी क्या करेगा, कॉन्ट्रेक्शन कराएगा। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि ये हमारा कैसे Inflammation को कम करता है, क्योंकि जो सीजीएमपी होता है वो फॉस्फोडाइस्टरेज के साथ में इन्फेक्ट करके मतलब इंटरेक्ट करेगा और आपको Inflammation साइटोकाइनिन्स बनाएगा। अब क्या करेंगे हम, अगर थियोफाइलिन ले लेंगे तो ये क्या कर देगा, इसको इनहिबिट कर देगा और इसको भी इनहिबिट कर देगा। अब जीएमपी नहीं बनेगा तो आपका कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा, तो सिंपली आपका डायलेशन हो जाएगा, और Inflammation नहीं होगा तो सिंपली आपका वहाँ पे कोई भी Inflammation नहीं देखने को मिलेगा और आपकी ईयर पैसेज वहाँ पे खुल जाएगी। ठीक है, तो ये बात हो गई इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की। उसके बाद अगर इसको मैंने जो यहाँ पे बताया वहाँ पे इसको सिंपली यहाँ लिखा हुआ है कि जो मेथाइल जेंथीन होती है फास्फोडाइस्टेज एंजाइम को इनहिबिट कर देती है, और जो फास्फोडाइस्टेज एंजाइम इनहिबिट मतलब फास्फोडाइस्टेज एंजाइम होता है रिस्पॉन्सिबल किसके लिए, सीएमपी के डिग्रेडेशन के लिए और सीजीएमपी के डिग्रेडेशन के लिए, जो क्या काज कराते हैं ब्रोंकोकॉन्ट्रिक्शन। अब जब मेथाइल जेंथीन ले लेंगे तो डिग्रेडेशन को प्रिवेंट कर देगी, जिसकी वजह से आपका ब्रोंकोडाइलेशन हो जाएगा। यहाँ पे आप दूसरा मैकेनिज्म भी डाल सकते हैं कि ये क्या करते हैं, एडेनोसिन डाइफॉस्फेट के एक्शन को रोक देते हैं, जो कि क्या करता है ब्रोंकोकॉन्ट्रिक्शन कॉज कराता है। ठीक है, उसको भी क्या करते हैं, ब्लॉक कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको ब्रोंकोडाइलेशन कॉज होता है। उसके बाद इसके फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट के बारे में बात करें तो सीएनएस पे ये सीएनएस स्टिमुलेट के तरीके से काम करता है। इसका मतलब क्या है, आपको एक्साइटमेंट जो वगैरह होती है इसके वजह से ही होती है। And it stimulate medulla's respiratory centre, मतलब जो आपके ब्रेन के अंदर मेडुला पाया जाता है वहाँ पे जो रेस्पिरेटरी सेंटर होता है उसको भी ये क्या करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं। हार्ट के ऊपर इसके पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक एंड क्रोनोट्रॉपिक दोनों इफेक्ट पाए जाते हैं। इसका मतलब क्या है, ये different type of the CVS की जो डिजीजेस होती है उसमें इसका यूज किया जाता है। एंड ऑन ब्लड वेजल्स ये क्या करता है, वैसोडाइलेशन, जैसे सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्मूथ मसल्स पे भी करेगा तो वेजल्स पे भी करेगा ब्लड। उसके बाद जीआईटी पे क्या करेगा, पेप्सिन और गैस्ट्रिक एसिड के सिक्रेशन को ये क्या कर देगा, बढ़ा देगा, क्योंकि वहां पे जो हमारी स्मूथ मसल्स होगी वो डायलेट हो जाएगी। आप चूंकि देखिए डायलेट होगी, जैसे आप क्या करते हैं एक सोख्ता ले लीजिए, सोख्ता को अगर आप क्या करेंगे मतलब दबा के रखेंगे तो वहां पे क्या जाएगा, पानी बहुत मतलब एक बार तो निकलेगा लेकिन फिर क्या जाएगा, बंद हो जाएगा। लेकिन अगर उसको डायलेट करेंगे तो वहां पे जो पानी जो सोखेगा, ठीक है, सोख्ता जो सोखेगा वो ज्यादा अमाउंट में सोखेगा। तो उसी प्रकार से आपको जो जीआईटी मसल्स होगी स्मूथ मसल्स क्या हो जाएगी, डायलेट हो जाएगी। अब जब डायलेट हो जाएगी तो वहां पर जो गैस्ट्रिक एसिड होगा, पेप्सिन होगा, उसका भी सिक्रेशन जाहिर सी बात है एब्जॉर्ब ज्यादा होगा तो बढ़ेगा ज्यादा। किडनी पे क्या करेगा, जो उसकी जीएफआर मतलब ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेशन रेट होती है उसको ये बढ़ा देगा। अब इसमें जो ड्रग आती है वो आती है थियोफाइलिन आती है, डेरीफाइलिन आती है, एमाइनोफाइलिन आती है। सबका administration oral route and parenteral route से दोनों टाइम में, मतलब थियोफाइलिन की जो डेरीफाइलिन ड्रग आती है वो भी आपके टेबलेट फॉर्म में भी होती है, सिरप फॉर्म में नहीं होती है, ठीक है, केवल सिरप फॉर्म में नहीं होती है। मेटाबॉलिज्म इसका लीवर में होता है, एलिमिनेशन इसका यूरिन में होता है। हाफ लाइफ इसकी जो थियोफाइलिन की हाफ लाइफ होती है आठ घंटा और डेरीफाइलिन की हाफ पाँच से आठ घंटा और एमाइनोफाइलिन की हाफ लाइफ सात से नौ घंटा होती है। एडवर्स एक्शन के बारे में बात करें तो nausea, vomiting, seizures, fever, arrhythmic condition, ये सब क्या है इसके एडवर्स एक्शन है। इंटरेक्शन क्या है, अगर आप इसके फेनोटाइन के साथ में लेते हैं तो इसका मेटाबॉलिज्म बढ़ जाएगा, ठीक है, मेटाबॉलिज्म बढ़ने का मतलब क्या है, इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन और ड्यूरेशन ऑफ the action घट जाएगा। अगर इसके साथ कोई एंटीबायोटिक एंटी एलर्जिक ड्रग लेते हैं तो इसका मेटाबॉलिज्म घटेगा, और मेटाबॉलिज्म घटने का मतलब क्या है, प्रोटीन बाइंडिंग करेगा, प्रोटीन बाइंडिंग करेगा तो इसका मतलब क्या है, इसका जो एक्शन होगा आपको वहां पे देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, अब यूजेस कर तो एपनोइया में इसका यूज किया जाता है, COPD में, asthma में इसका यूज किया जाता है। और कॉन्ट्राइंडिकेशन तो जो अल्सर के पेशेंट होते हैं, अल्सरेटिव पेशेंट होते हैं, उनको ये ड्रग प्रिस्क्राइब नहीं की जाती है। उसके बाद जो हमारी तीसरी आती है इसमें ब्रोंकोडायलेटर में जो तीसरी ड्रग आती है वो कहते हैं एंटी मुस्करानिक एजेंट। अब मुस्करानिक मुस्करानिक रिसेप्टर जैसे आपके एसिटाइल कोलिन जिसपे बाइंड करते हैं, और जब मुस्करानिक रिसेप्टर निकोटिनिक रिसेप्टर आपने पढ़ा ही होगा थर्ड सॉरी फोर्थ सेमेस्टर में, तो यहाँ पर आपको M one, M two, M three, M four, M five पढ़ा होगा, एन वन, एन टू पढ़ा होगा। ठीक है, एम फोर होता था मुस्करानिक और एन फोर होता था निकोटिनिक रिसेप्टर। ठीक, तो जो हमारे ये था एंटी मुस्करानिक, ये क्या कहता है, जब इसके ऊपर एसिटाइल कोलिन हमारा जाकर बाइंड कर रहा था तो वहाँ पे स्मूथ मसल्स के कॉन्ट्रेक्शन हो रहा था। तो सिंपली अगर हम एसिटाइल कोलिन को उसके रिसेप्टर से बाइंड ना करवाए, इसका मतलब क्या है, उसको इनहिबिट ही कर दे तो हमारा क्या हो जाएगा, वहाँ पे कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा और हमारा वहाँ पे जो ब्रोंकोडायलेशन हो जाएगा। बेसिकली इसका यूज किया नहीं जाता है, इसका जो यूज किया जाता है वो सिंपली हमारे जो COPD की जो ड्रग होते हैं मतलब सल्ब्यूटामॉल वगैरह, उसके साथ में इसका यूज किया जाता है। तो इसका जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है सिंपल आप देख सकते हैं कि आपका प्री सिनेप्टिक है, ये आपका pre synaptic junction, post synaptic junction है। यहाँ से एसिटाइल कोलिन रिलीज हुआ और अपने रिसेप्टर एम थ्री रिसेप्टर से जाकर के बाइंड हुआ। अब यहाँ से जब बाइंड हुआ तो ये क्या करेगा, ब्रोंको कॉन्ट्रेक्शन करा देगा। लेकिन जैसे ही आप एंटी मस्करेनिक एजेंट या जिसको बोलते हैं, जिसको जिस ड्रग होती है इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड होती है, ठीक है, उसके साथ लेते हैं, ये क्या करेगा, इस एम थ्री को ब्लॉक कर देगा, इस रिसेप्टर को ब्लॉक कर देगा और एसिटाइल कोलिन से बाइंड नहीं होगा तो आपका ब्रोंको कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा, सिंपली आपका क्या जाएगा, ब्रोंकोडायलेशन हो जाएगा। इसमें जो ड्रग आती है वो आती है कौन सी, इप्राट्रोपियम ब्रोमाइड। ये क्या होता है, एल्कलाइड होती है, मतलब एट्रोपिन डेरिवेटिव एल्कलाइन होती है। इस ड्रग का यूज किया जाता है सल्ब्यूटामाल या terbutaline के साथ में। इसके फार्माकोकाइनेटिक प्रॉपर्टीज, इसका जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है एरियोसोल नेबुलाइजर में तरीके से होता है, मेटाबॉलिज्म लीवर में होता है, एलिमिनेशन इसका यूरिन के थ्रू होता है। ठीक है, यूजेस क्या होता है, हाईली इफेक्टिव इन COPD, मतलब क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज में सबसे ज्यादा हाईली इफेक्टिव होता है, and use in the rhinorrhoea and in asthma भी इसका यूज किया जाता है। तो आपका यहाँ पे पार्ट वन होता है कंप्लीट, जिसमें हमने देखा ब्रोंकोडायलेशन का पूरा जो भी हमारा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन था वो सब कुछ देख लिया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे anti inflammatory agent and anti allergic, दोनों का हम एक ही में देख लेंगे और हमारा जो एंटी अस्थमेटिक हो जाएगा वो हो जाएगा कंप्लीट। एक चीज और, हम जो हमारी जो हर्बल ड्रग है, टेक्नोलॉजी है, उसको साथ में फार्माकोलॉजी के साथ में लेते हुए चलेंगे। तो thank you for watching the video from the latest learn pharmacy.